Hello students, welcome to my channel Omega Study Centre. हमारा चैप्टर था जो Ledger, मैंने आपको कल बताया था कि आपका चैप्टर मोस्टली कंप्लीटेड है। आज मैं Ledger की प्रैक्टिस करवा रहा हूं और प्रैक्टिस के साथ ही आपका चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। मैंने एक टॉपिक छुड़वाया था ओपनिंग एंट्री का। ओपनिंग एंट्री Ledger में भी पोस्ट होती है, उसके बारे में मैं यहाँ पर भी छुड़वा रहा हूँ कि ओपनिंग एंट्री को Ledger में कैसे पोस्ट करते हैं। वैसे तो सिंपल है, लेकिन अगर आपको ओपनिंग एंट्री का मतलब ही नहीं पता, आपको यही नहीं पता कि ओपनिंग एंट्री होती क्या है, तो आप उसे Ledger में पोस्ट करना सीख तो लोगे, लेकिन वो एक क्रैमिंग होगी, आपको समझ नहीं आएगा। तो बेसिकली इसीलिए मैं आपको वो टॉपिक ड्रॉप करवा रहा हूँ। जब भी मैं ओपनिंग एंट्री की लेक्चर बनाकर डालूंगा तो आपको साथ में ही उसी एंट्री के जर्नल एंट्री के साथ ही Ledger का भी साथ में करवा दूंगा। तो इसी वजह से आपको ओपनिंग एंट्री का फिलहाल करने की जरूरत नहीं है। लेकिन मैं आज आपके लिए कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन लेके आया हूं, वो क्वेश्चन हम करेंगे जिससे आपका ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जैसे कि हमारा क्वेश्चन नंबर 9 है, जो बुक मेरे पास है वो है कल्याणी पब्लिकेशन की। कल्याणी पब्लिकेशन की बुक है एलिमेंट्स ऑफ बुक कीपिंग, जिसमें से मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूं। पहले मैंने जर्नल भी इसी बुक में से करवाया था और आज Ledger भी इसी बुक में से करवा रहा हूं। तो इस बुक में से मैंने जो Ledger का चैप्टर करवाया है उसमें 9th question given है प्रैक्टिस के लिए, जिसमें हमने क्या करना है मैं पढ़ के बताता हूं, फिर हम स्टार्ट करते हैं question. From the information given below, जो हमें इंफॉर्मेशन गिवन है, prepare the account of Mister Small as it would appear in the books of Mister Big. देखिए, सबसे पहली बात स्टूडेंट्स, आपको बस एक चीज ध्यान में रखनी है कि आपको कभी भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, किसी भी क्लास में क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और किसी भी सब्जेक्ट का करना है, तो आपको सबसे पहले स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ना है। स्टेटमेंट में बहुत कुछ छिपा होता है। कई बार हम क्या करते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस में स्टेटमेंट को अच्छे से नहीं पढ़ते, उसी वजह से ये गलत हो जाता है। तो यहाँ पर आपको वो चीज़ क्लियर करवाऊंगा कि स्टेटमेंट को अच्छे से ना पढ़ने पर क्या नुकसान होता है। तो बेसिकली आपको पहले ये पढ़ना है कि prepare the account of Mister Small. हमने किसका अकाउंट बनाना है? मिस्टर स्मॉल का अकाउंट बनाना है। As it would appear in the books of Mister Big, मतलब मिस्टर बिग की बुक्स प्रिपेयर करनी है और मिस्टर स्मॉल का अकाउंट बनाना है। तो मतलब आप समझो कि आप मिस्टर बिग हो और आपका कस्टमर है या आप जिनसे सामान खरीदते हो, बेसिकली उन्हें सप्लायर बोलते हैं हम, या आपका वो सप्लायर है या कोई भी बंदा है, आपने उसकी डिटेल ऐड करनी है अपनी Ledger बुक में। बेसिकली आप मिस्टर बिग हो, आपको इस चीज को समझकर चलना पड़ेगा। तो उसके रिगार्डिंग हम पहली एंट्री पढ़ेंगे। तो पहली एंट्री क्या है? March 1 debit balance brought forward. इस एंट्री का नॉर्मल सा मीनिंग है, मैंने आपको कल सिखाया था कि brought down क्या होता है और carry down क्या होता है। तो बेसिकली जो ये बैलेंस गिवन है that is brought forward, मतलब brought down ही है इसका मतलब भी। तो आपको इसे brought down ही समझना है। पहले हम फॉर्मेट बना लें इसका, फॉर्मेट ऑफ Ledger. कौन कौन सा कॉलम बनेगा? सबसे पहला कॉलम बनेगा हमारा डेट का, फिर पर्टिकुलर्स, फिर जेएफ, फिर अमाउंट, फिर डेट, फिर particulars and then JF and फिर अमाउंट। अच्छा स्टूडेंट्स, मैंने कल एक क्वेश्चन पूछा था आपसे, what is the meaning of LF। LF का मीनिंग क्या होता है, मैं रिपीट करवा रहा हूं। जर्नल में हमने LF को यूज किया था। LF का मीनिंग क्या होता है? LF का मीनिंग होता है कि जब भी हम जर्नल में एंट्री डालते हैं, उस एंट्री को हम Ledger में लेके आते हैं, तो Ledger में कितने नंबर पोस्ट पेज पर हम उसे पोस्ट कर रहे हैं, उस पेज नंबर को हम LF में राइट डाउन करते हैं, तो उसे हम बोलते हैं Ledger फॉल्यू। इसी वजह से फॉल्यू का मतलब पेज नंबर होता है। और यहां पर मैं लिख रहा हूं JF, JF का मतलब क्या होता है? जर्नल फॉल्यू। तो बेसिकली जो बैलेंस हमारा, जो एंट्री हमने जर्नल में यहां पर लेकर आए हैं, तो हम यहां पर लिखते हैं कि जर्नल में कितने नंबर पेज पर वो एंट्री अवेलेबल है। तो हम आज स्टार्ट करते हैं। हमें क्या गिवन है? First entry debit balance brought forward. हमारा सबसे पहले बैलेंस कौन सा है? डेबिट है। तो हमने यहां पर लिखना है टू बैलेंस brought down. हमें ईयर गिवन है 2018। आप एक बार हेडिंग में लिख दो 2018, उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ एक डेट लिखनी है। मार्च 1 मैंने लिख ली और टू बैलेंस brought down कितना? 3000। मुझे क्वेश्चन में गिवन है कि हमारा 3000 क्या है, बैलेंस brought down है। और एक चीज और ध्यान में रखनी है आपको कि आपको स्टेटमेंट में यह भी पढ़ना है कि आपने सारे Ledger बनाने हैं या सिर्फ एक Ledger बनाना है। तो हमें गिवन क्या था? Prepare the account of mister Small, सिर्फ और सिर्फ मिस्टर स्मॉल का Ledger बनाना है। तो मैं यहां पर हेडिंग भी क्या दूंगा, मिस्टर स्मॉल। मैं मिस्टर स्मॉल का Ledger बना रहा हूं और मैंने सिर्फ और सिर्फ सिंगल Ledger बनाना है, इससे ज्यादा मैंने कुछ नहीं करना।
तो यहां पर पहली एंट्री हमने कर ली। उसके बाद आ गया मार्च 7। मार्च 7 में हमें क्या दिया हुआ है, Mister Small made credit purchase from Mister Big. Mister Small ने क्या किया, उधार सामान खरीदा। किससे खरीदा? मिस्टर बिग से। आप कौन हो? आपको इस चीज को ध्यान रखना है, आप कौन हो? आप हो मिस्टर बिग। मिस्टर बिग से मिस्टर स्मॉल ने खरीदा, आप तो मिस्टर बिग हो ना, तो आपने तो सेल किया ना बेसिकली। तो आपको यही चीज समझनी पड़ेगी कि स्टेटमेंट में हमें क्या दिया हुआ है। अगर आप स्टेटमेंट मतलब प्रिपेयर वाली लाइन नहीं पढ़ते तो आप यहां पर गलती कर जाते और आपने एंट्री क्या डाल देनी थी, परचेज टू मिस्टर स्मॉल या परचेज टू मिस्टर बिग या कुछ भी, आपने बेसिकली परचेज अकाउंट को लिखना था। पर हमने हेडिंग अच्छे से पढ़ी जिसमें हमें पता चला कि हम कौन है, मिस्टर बिग हैं, और मिस्टर बिग से सामान मिस्टर स्मॉल ने परचेज किया है, तो बेसिकली मिस्टर बिग ने तो सेल किया है। तो ये एंट्री बन गई सेल की। तो सेल की हम उधार की एंट्री क्या डालते हैं, Mister Small account debit to sales account. यहां पर हमें जर्नल बनाने के लिए नहीं बोला हुआ, इसी वजह से मैं जर्नल नहीं बना रहा, तो डायरेक्टली आपको करना सिखा रहा हूं। Mister Small to sales account, आपको एंट्री दिमाग में ही घुमानी पड़ेगी जर्नल एंट्री। तो मिस्टर स्मॉल को हम डेबिट करते हैं, सेल्स को हम क्रेडिट करते हैं। तो मिस्टर स्मॉल अगर डेबिट होगा तो एंट्री भी कौन सी साइड आएगी, डेबिट साइड पर आएगी। सबसे पहले मैं डेट लिख लेता हूं मार्च 7, और हमारी जर्नल एंट्री क्या बन रही थी, Mister Small account debit to sales account. तो मिस्टर स्मॉल डेबिट है तो सेल को क्या करना है, हमने डेबिट साइड पर लिख लेना है। कितने रुपए की, 1500, हमें 1500 रुपए की एंट्री दी हुई है। उसके बाद आ गया मार्च 12, आपको अच्छे से समझना है। Mister Small return defective goods. Mister Small को गुड्स में कुछ डिफेक्ट लगा, कुछ गुड्स में, तो उसने वो गुड्स रिटर्न कर दी हमें। 150 की गुड्स हैं वो, तो रिटर्न की तो हमने क्या करना होता है, सेल वाली एंट्री का उल्टा। मैंने आपको टॉपिक करवाया था परचेज रिटर्न, सेल रिटर्न। तो अगर सेल्स रिटर्न वाली एंट्री आ गई तो आपने क्या करना है, पहले हमने एंट्री क्या डाली थी, मिस्टर स्मॉल टू सेल। अभी हम क्या डालेंगे, sales return account debit to Mister Small, मतलब वही एंट्री को हमने उल्टा कर दिया। तो अगर एंट्री को उल्टा किया मतलब सेल्स रिटर्न हमारा डेबिट हुआ और मिस्टर स्मॉल हमारा क्रेडिट हुआ। अगर मिस्टर स्मॉल क्रेडिट हो रहा है तो एंट्री भी किस साइड जाएगी, क्रेडिट साइड। तो सबसे पहले मैं लिखूंगा डेट मार्च 12, 2018 में हेडिंग में लिखकर छोड़ दूंगा। तो बाय सेल्स रिटर्न, क्योंकि मिस्टर स्मॉल का Ledger है और हम मिस्टर स्मॉल में किसी मिस्टर स्मॉल का नाम कभी भी नहीं लिख सकते।
तो 150 मैंने लिख लिया। उसके बाद क्या आ गया, Mister Small paid on account. Mister Small ने हमें 3000 रुपीज पे कर दिए, तो हमारे पास पैसा आएगा। मिस्टर स्मॉल नहीं है हम है मिस्टर बिग। हमारी बुक्स में एंट्री लिखी हुई है, इसका मतलब क्या है, मिस्टर स्मॉल ने हमें पैसे पे किए, कितने रुपए पे किए, 3000। तो हमारे पास पैसा आया, पैसा आया मतलब debit what comes in, debit what comes in मतलब हम कैश को क्या करेंगे, डेबिट करेंगे to Mister Small. Mister Small is the giver, giver होने की वजह से हम उसे क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। तो मिस्टर स्मॉल क्रेडिट हो रहा है तो हमारी एंट्री भी किस साइड आएगी, क्रेडिट साइड आएगी। बाय कैश कितना, 3000। कितने, सॉरी डेट आ गई मार्च 15, मार्च 15। उसके बाद आ गया March 30, last entry of account. इसमें क्या गिवन है, कहते हैं Mister Small repaired the roof of Mister Big. Roof होती है छत। मिस्टर बिग के प्रमाइसिस, किसी मिस्टर बिग का कोई प्रमाइसिस होगा, मतलब हमारा कोई बिल्डिंग होगी, कुछ और होगा, उसकी छत को मिस्टर स्मॉल ने रिपेयर करवा दिया। And agree to adjust the value of the work in his account 530। और वो क्या बोले, 530 रुपए खर्चा आया उस पर। मिस्टर स्मॉल क्या बोले, आप मेरे को मत देना, जो मैंने आपके पैसे देने हैं उसमें एडजस्ट कर लेंगे। तो इसकी मैं आपको पहले जर्नल एंट्री समझाता हूं। अगर मैंने अपनी बिल्डिंग को रिपेयर करवाया तो मैं एंट्री क्या डालता, repair account debit to cash, क्योंकि मेरे पास से पैसा जाना था तो मैंने रिपेयर मेरा खर्चा हो गया, तो मैंने 530 रुपी की एंट्री यहां पर डाल लेनी थी। ठीक है, 530 है, बिल्कुल 530 है, लेकिन मेरी जगह पर पैसा किसने दे दिया, मिस्टर समाल। मतलब हमें तो हमारी पॉकेट्स में से तो कुछ नहीं गया, तो मैंने कैश की जगह क्या लिख लिया, मिस्टर स्मॉल। रिपेयर तो मेरा खर्चा हो ही गया, मिस्टर स्मॉल को पैसे दे दूंगा मैं, नहीं पैसे दूंगा तो मैं एडजस्ट कर लूंगा क्योंकि मैंने मिस्टर स्मॉल से पैसे लेने थे, तो इसी वजह से मैंने इस अकॉर्डिंग एंट्री डाली। ठीक है, तो मिस्टर स्मॉल यहां पर क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो एंट्री किस साइड आएगी, क्रेडिट साइड। तो एंट्री की डेट क्या थी, मार्च 30, मार्च 30, तो एंट्री आएगी बाय रिपेयर अकाउंट। एक चीज और ध्यान रखो आप, देखो जितना मेरे को एक्सपीरियंस है, अगर आप अपनी एंट्री को बोल बोल कर लिखोगे, accountancy में अगर आप अपनी एंट्री को बोल बोल कर लिखोगे तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगा, लेकिन अगर आप अपने दिमाग में ही सिर्फ घुमाते रहोगे तो आपको कंफ्यूजन भी हो सकती है। आप थोड़ा सा बोलकर भी प्रैक्टिस किया करो, रूल्स को साथ में लेके चला करो, जो मैंने आपको सेकंड लेक्चर में करवाए थे डेबिट और क्रेडिट के rules, basically real, nominal and personal, उन रूल्स की बहुत वैल्यू है आपकी की पूरी बुक में। आप किसी भी चैप्टर में बोलोगे मैं उसी चैप्टर में आपको वो रूल्स अप्लाई करके दिखा दूंगा, क्योंकि वो रूल्स गोल्डन रूल्स है हमारे accountancy के। अगर वो रूल्स नहीं आते तो आप कुछ भी कर रहे हो accountancy के अंदर वो जस्ट क्रैमिंग है, आप रट्टा मार रहे हो लेकिन आपको उसका मीनिंग नहीं पता, आपको ये नहीं पता कि कौन सी चीज़ किस साइड पर क्यों आ रही है। तो उसी क्यों का आंसर उस रूल में है, तो आपको वो क्यों का आंसर अगर चाहिए तो आपको वो रूल्स करने ही पड़ेंगे। मतलब अगर आपको किसी ने पूछ लिया वाई ये एंट्री क्रेडिट साइड क्यों आई, तो आपके पास अगर आंसर नहीं हुआ तो आपकी commerce जीरो हो गई। आपकी commerce में आपने +1 में जितना भी टाइम वेस्ट किया, +2 में जितना भी टाइम लगाया, जितना भी आपने बीकॉम किया, बीबीए किया, कुछ भी किया, तो आपकी सारी की सारी study जीरो हो गई। अगर आपको यही नहीं पता कि कौन सी चीज डेबिट हो तो गई लेकिन वो डेबिट हुई क्यों है, तो उसी वाई का आंसर हमें उन तीन रूल्स में मिलेगा। आप +1 +2 किसी भी क्लास में जाकर वो रूल्स को अप्लाई कर सकते हो, आपके हर टॉपिक में वो accountancy के हर टॉपिक में वो अप्लाई होंगे डेबिट और क्रेडिट के लिए। तो फिलहाल हम अपने क्वेश्चन पर वापस आ जाते हैं। तो हमारी एंट्रीज यहाँ पर खत्म होती हैं, जो मैंने आपको टॉपिक करवाना था, जो मतलब हमारा क्वेश्चन था। तो अभी हमने इसका क्या करना है, carry down and brought down निकालना था, कल भी सीखा था हमने, तो हम आज भी दोबारा सीखते हैं एक बार। तो इस साइड का टोटल मेरा कितना बन गया, 4500। ये तो सिंपली पता चल रहा है, 3000 एंड प्लस 1500, तो 4500 बन गया। इधर आ गया मेरा 35, 36, 3680 रुपीज। ठीक है, तो मैं डिफरेंस निकालूंगा 0 2 and 4, 4 minus 6, 14 minus 6, 8, 820 आ गया। तो 820 आ गया। 820 किस साइड आएगा आपको ये भी देखना है, कौन सी साइड आता है, जो साइड कम होती है। तो बेसिकली ये साइड कम है, तो आएगा कौन सी डेट को, लास्ट डेट ऑफ मंथ। तो लास्ट डेट कौन सी होती है मार्च की, 31 मार्च। तो मैंने क्या लिखा, बाय बैलेंस carry down, कितना, 820, और मैंने दोनों साइड्स का टोटल कर दिया जो कि बन गया 4500। कितना, 4500। उसके बाद मैंने नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट, नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट को क्या किया, 1 अप्रैल 2018, to balance Brought down same balance जो मैंने carry down किया था उसी मैंने brought down कर लिया, और टोटल के नीचे मैंने क्या किया, दो लाइंस लगाई। ठीक है, आपको मैंने कल भी बताया था ये लाइंस लगानी जरूरी है, आपको इस चीज को ध्यान में रखना है। इसके बाद हम एक क्वेश्चन और करेंगे। ये था हमारा जो टॉपिक इन्होंने बुक में दिया हुआ था, प्रिपेयरिंग ए पर्सनल अकाउंट। मैं पर्सनल अकाउंट आपको करवा दिया। इसके बाद मैं आपको एक और क्वेश्चन करवा देता हूं, वो नेक्स्ट टॉपिक का करवा देता हूं। मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक का करवा देता हूं, preparing a real account. Preparing a real account, real account में हम क्वेश्चन कर लेते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 ये हमारा टॉपिक है, प्रिपेयरिंग ए रियल अकाउंट। इसमें क्या है, हमने इसमें भी स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ना है। कहते हैं pass journal entries and prepare machinery account. यहां पर हमें बोला हुआ है कि आप जर्नल एंट्री भी पास करो और आप मशीनरी अकाउंट भी प्रिपेयर करो। मतलब हमें सिर्फ और सिर्फ मशीनरी का ही प्रिपेयर करना है अकाउंट और किसी अकाउंट को प्रिपेयर नहीं करना। मतलब चाहे कोई कैश अकाउंट आ रहा है, चाहे कोई भी अकाउंट आ रहा है, आपको सिर्फ और सिर्फ कौन सा प्रिपेयर करना है, ओनली मशीनरी का। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूं, मतलब मैं अपने अकॉर्डिंग, कि हम इस क्वेश्चन को फिलहाल विदाउट जर्नल ही करके देखेंगे, हमारी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। तो मैं आपको विदाउट जर्नल ही इसे करवाऊंगा। तो पहले मैं इसका फॉर्मेट बना लेता हूं। डेट, पर्टिकुलर्स, JF, amount, फिर डेट, पर्टिकुलर्स, JF and फिर अमाउंट। ठीक है, ये तो हमारा फॉर्मेट है, ये तो हमें पता ही है। तो हम सबसे पहले हेडिंग देंगे कि हमारा ये कौन सा अकाउंट बना रहे हैं, हम मशीनरी अकाउंट बना रहे हैं। तो मशीनरी अकाउंट हम प्रिपेयर करना है हमने। और सबसे पहली एंट्री देखी हमने 2019 की एंट्रीज हैं। मार्च 1 में क्या हुआ, purchased machinery for cash 35,000, installation charges paid 2,500। ये हमने पढ़ा था कि अगर किसी एसेट पर कोई खर्चा हो रहा है तो हमने उसी की वैल्यू में ऐड कर देना है। तो बेसिकली ये मशीनरी हमें कितने रुपए की पड़ी, 37,500। अगर किसी को इस बात का नहीं पता है तो आप प्लीज मेरा लेक्चर सुनो, expenses on purchase and sales of goods and assets, आपको वहां पर क्लियर हो जाएगा कि हमने ऐसा क्यों किया।
इस वैल्यू को हमने 35,000 में ही क्यों ऐड कर लिया, ठीक है। तो हमारी एंट्री क्या बनेगी, परचेज किया है तो machinery account debit to cash account. तो मैं यहां पर क्या करूंगा, मशीनरी को डेबिट करेंगे हम, तो एंट्री भी आएगी डेबिट साइड मार्च 1, तो एंट्री भी कहां पर आएगी, डेबिट साइड। तो टू कैश कितने रुपए, 37,500, machinery account debit to cash account, journal entry. अगर आप में से कोई जर्नल भी डालना चाहता है तो आप डाल सकते हो। मैं हर एंट्री को जर्नल में आपको बोलता जाऊंगा, लेकिन मैं सिर्फ Ledger बनाऊंगा, आपको Ledger विदाउट जर्नल करना सिखा रहा हूं मैं। तो हमारा नेक्स्ट आ गया मार्च 7 की एंट्री, परचेज मशीनरी, हमने और मशीनरी खरीदी, ठीक है, फ्रॉम ताहिरा 52,000, इसमें इंस्टॉलेशन पड़ी 1,000, तो हमने ताहिरा से 53,000 की मशीनरी खरीदी और जो इंस्टॉलेशन की अमाउंट है वो हमने बाय चेक पे कर दी। आपको इस चीज को ध्यान रखना है। तो हमारा क्या बनेगा, मार्च 7, तो इसकी फर्स्ट एंट्री आ गई to Tahira 52,000 and March 7 को ही हमने उसे इंस्टॉल करवाया और पैसा बाय चेक पे किया, तो टू बैंक। आपको इस चीज का ध्यान रखना है। मैंने दो एंट्री सिर्फ इसलिए डाली क्योंकि मैंने कुछ पैसे कैश में या बाय चेक या किसी भी वे से दिए थे और कुछ पैसों का मैंने उधार किया था। तो जो पैसे मैंने उधार किए थे वो उनको मैंने नाम पर डाल लिया और जो मैंने पैसे में दिए थे वो मैंने कैसे दिए हैं, मोड ऑफ पेमेंट को मैंने लिख लिया भी बाय बैंक मैंने ये पैसा पे किया है, ठीक है। उसके बाद आ गया हमें machinery of the book value 12,000 sold for 15,000। हमारी 12,000 वाली मशीनरी हमने 15,000 रुपए की सेल कर दी। मैंने ये भी आपको स्पेशली टॉपिक करवाया था जर्नल में कि अगर हम किसी मशीन को या किसी फिक्स्ड एसेट को प्रॉफिट कमाकर सेल कर रहे हैं तो हमने प्रॉफिट को शो करना है, हमने वहां पर लिखना है कि हमें इतना प्रॉफिट हो रहा है। तो हम यहाँ पर एंट्री डालेंगे अभी। वैसे हमारी जर्नल एंट्री क्या बनेगी, मैं इसकी आपको एक बार जर्नल एंट्री डाल के दिखा देता हूँ। कैश अकाउंट डेबिट कितना, 15,000, to profit and loss account कितना, 3,000, टू मशीनरी कितनी, 12,000। तो 12,000 वाली मशीनरी हमने कितने की सेल की, 15,000 की। तो मशीनरी क्रेडिट हो रही है तो हमने एंट्री भी किस साइड डालनी है, क्रेडिट साइड डालनी है। मार्च 12 तो हमारी बाय कैश कितने रुपए, 12,000। ये तो आपको पता चल गया ना क्यों मैंने कल बताया था आपको कि अगर क्रेडिट वाली चीज का आप अकाउंट बना रहे हो तो आपको उसके साथ वाली डेबिट वाली आइटम्स लेनी है ओनली, ठीक है, और आपको कुछ नहीं लेना। तो ये रही हमारी मशीनरी परचेज की एंट्री, सेल की एंट्री सॉरी। उसके बाद हमारा आ गया next entry, machinery of the book value 20,000 and sold for 17,500। हमारी मशीनरी थी कितने रुपए की, कैश अकाउंट डेबिट 20,000 की, और हमने क्या किया 17,500 रुपए की सेल कर दी। तो हमें यहां पर क्या हुआ, लॉस हुआ। इस एंट्री को भी मैं आपको लिख कर दिखाऊंगा एक बार। प्रॉफिट एंड लॉस यहां पर डेबिट होगा क्योंकि लॉस हो रहा है और हम नॉमिनल के रूल के अकॉर्डिंग इसे क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। Profit and loss account debit to machinery, तो मशीनरी थी मेरी 20,000 की, 2,500 रुपए का लॉस हो गया, 17,500 रुपए की मैंने सेल कर दी। तो अभी मशीनरी क्रेडिट हो रही है और इसके साथ दो चीजें डेबिट हो रही हैं। तो मैं यहां पर क्या डालूंगा, मार्च कितने की एंट्री है, 16, बाय कैश कितने रुपए आए मेरे पास कैश में, 17,500, और बाय प्रॉफिट एंड लॉस कितने का लॉस हुआ मुझे, 2,500। तो आप ऐसे एंट्री डालोगे अगर लॉस हो रहा है। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो इसमें भी आप एक और तरीके से एंट्री डाल सकते थे। वो क्या तरीका है, तो आप यहां पर सेल डाल सकते थे 15,000 और 3,000 का प्रॉफिट आप इधर डाल लेते, लेकिन नेट अमाउंट हमारी 12,000 ही रहनी चाहिए। मतलब हमारी मशीनरी की एक्चुअल कीमत क्या थी, एक्चुअल कॉस्ट क्या थी, हमने वही डिक्रीज करनी है। अगर आप इसे लॉजिकली भी समझोगे ना तो आप समझो अच्छे से, मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर रूल अप्लाई करके। रियल अकाउंट को आप ध्यान में लेके आओ। हमारा रियल अकाउंट का रूल क्या था, debit what comes in, credit what goes out. बिल्कुल सर यही रूल था। तो डेबिट साइड हमारी ये है और क्रेडिट साइड हमारी ये है, क्योंकि मशीनरी को हम टच भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं। तो अगर मशीनरी हमारे पास आएगी तो हमने डेबिट करना है और अगर जाएगी तो क्रेडिट करना है। तो मशीनरी आ रही है तो हमने डेबिट किया, परचेज की थी, अब हम सेल कर रहे हैं तो हमने क्या किया, उसे क्रेडिट किया। तो जितने की आई हमने उतने की रिकॉर्ड की, अगर जाएगी जितने की जाएगी तो हम उतने की ही माइनस करेंगे ना। तो बेसिकली अगर मेरे पास 1 लाख रुपए की मशीनरी है, उसमें से मैंने 20,000 वाली मशीनरी सेल कर दी, चाहे मैंने कितने की भी सेल की, तो मेरे पास तो 80,000 की रिमेनिंग रह गई है ना। तो मैंने 80,000 के अकॉर्डिंग ही सॉल्व करना है। तो इसी वजह से हमने एक्चुअल कॉस्ट यहां पर लेनी होती है। कॉस्ट का मतलब होता है कि चीज हमें कितने की पड़ रही है, जो भी चीज है। तो बुक वैल्यू मतलब कॉस्ट ही होती है। अगर बुक वैल्यू बेसिकली आज की प्राइस होती है हमारी बुक के अकॉर्डिंग, लेकिन आप इसको यहाँ पर कॉस्ट भी मान लोगे तो कुछ गलत नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट एंट्री आ गई हमारे पास, machinery withdrawn for personal use. हमने घर के लिए निकाल ली मशीनरी, मतलब हम अपने पर्सनल यूज के लिए ले गए। हो सकता है हमारी कोई और कंपनी हो और फैक्ट्री हो, हमने वहां पर इंस्टॉल करवाई हो, तो लेकिन हमारे लिए तो यहाँ पर क्या है, ड्राइंग्स है। तो अगर पर्सनल यूज आ गया तो हमारे लिए क्या बन गई, ड्राइंग्स बन गई 23। तो ड्राइंग्स टू मशीनरी, अगर आप जर्नल एंट्री लिखोगे तो ड्राइंग्स टू मशीनरी, तो इसीलिए मैंने यहां पर क्या लिखा, बाय ड्राइंग्स। कितने रुपए की मशीनरी है, 7000। उसके बाद इन्होंने एक लास्ट एंट्री दी हुई है, इस एंट्री को थोड़ा सा आप अच्छे से समझ लेना। डेप्रिशिएट मशीनरी 4000। पहली बात तो मैं आपको डेप्रिसिएशन का मतलब बताना चाहूंगा। डेप्रिसिएशन क्या होती है हमारी, सपोज आपने एक बाइक खरीदी, बाइक की कीमत थी 50,000। अगर आपको उसको एक साल बाद सेल करना है तो वो कितने की सेल होगी, 50,000 की तो नहीं सेल कर दोगे आप, उसकी वैल्यू कम तो होगी ही होगी। तो जितनी वैल्यू कम हो रही है that is depreciation. तो बेसिकली अगर आप नॉर्मल इंग्लिश की बात करोगे, इसकी डेफिनेशन की बात करोगे, तो उसका मतलब क्या है, यूज ऑफ एसेट। आपने कितने रुपए का एसेट यूज कर लिया, तो जितने रुपए की उसकी वैल्यू, जितने रुपए का हमने यूज कर लिया उतने रुपए की उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो जो वैल्यू कम हो रही है मतलब हमारे से हमारा एसेट हमारे पास से जा रहा है। तो जहां हम ये भी बोल सकते हैं कि डेप्रिसिएशन हमारा खर्चा है, तो डेप्रिसिएशन को हमने क्या कर लिया, डेबिट कर लिया। टू मशीनरी हमारे पास से गोज आउट हो रही है, तो हमने मशीनरी को क्या कर लिया, क्रेडिट कर लिया। कितने रुपए की, 4000 की। तो मशीनरी क्रेडिट है, तो हम क्या करेंगे, बाय डेप्रिसिएशन कितना, 4000। तो आप इस एंट्री को, जर्नल को जरूर रिकॉर्ड करना। आप साथ में ना नोटबुक और पेन लेके बैठा करो, क्योंकि जो भी मैं चीज बताता हूं आप एक बार नोट जरूर किया करो उन चीजों को। तो हमने अभी carry down करना है। carry down कितना आ गया, 53,000 प्लस 30, 80, 87, 80, 87,000, 88,500। आप जो अगर आप punjab बोर्ड के स्टूडेंट हो तो आपको यहाँ पर कैलकुलेटर अलाउड है, एग्जाम में भी अलाउड है। और अगर आप cbse के स्टूडेंट हो तो आपको कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। तो इस साइड का टोटल बन गया 90,500। तो cbse वाले स्टूडेंट ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस अपने हाथ से करें, आप कैलकुलेटर को यूज़ मत करो। और punjab बोर्ड वाले स्टूडेंट्स के लिए भी मेरी एक सजेशन है, मोस्टली बच्चे क्या करते हैं, उनके पास फ़ोन्स होते हैं, फ़ोन्स पर वो क्या करते हैं, अपना कैलकुलेटर यूज़ कर लेते हैं। लेकिन आप ऐसा मत करो, क्योंकि एग्ज़ाम में अगर आपको फ़ोन नहीं मिलेगा और आपको कैलकुलेटर पर करना पड़ेगा तो आपकी स्पीड नहीं बनेगी। अगर आप स्पीड से नहीं करोगे तो आपका एक पेपर पूरा नहीं होगा। तो आप कोशिश करो आप एक ऐसा कैलकुलेटर ले लो जो आपके पास एग्जाम तक रहे और एग्जाम में आपको वही कैलकुलेटर यूज करना है। तो हमारा दोनों साइड का टोटल आ गया 90,500, ये आ गया 43,000, तो दोनों साइड का डिफरेंस आ गया 47,500। तो इस साइड को कम बोलेंगे हम, by balance carry down 47,500 March 31। दोनों साइड का टोटल कितना बन गया मेरा 90,500 और 90,500। आपको brought down पता ही है, यहाँ पर जगह कम पड़ गई, मैंने एंट्री डाल दी थी। तो आपको टोटल के बाद ही brought down करना होता है। और कौन सी डेट को करोगे आप, 1 अप्रैल को, सेम ही अमाउंट आ जाएगी, टू बैलेंस brought down. तो ये था हमारा lecture practice of ledger. Ledger chapter हमारा यहाँ पर स्टूडेंट्स कंप्लीट होता है। यहाँ पर बस सिर्फ एक चीज रह गई आपकी ओपनिंग एंट्री। ओपनिंग एंट्री वाला मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि आप ओपनिंग एंट्री जब मैं आपको जर्नल की करवाऊंगा तो आपको Ledger भी साथ में ही हो जाएगा। और लेकिन अगर आपको इस टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, जो टॉपिक मैंने ऑलरेडी करवा रखे हैं, तो आप मेरे को बोल सकते हो, आपके वो डाउट्स क्लियर होंगे, आपको 1% भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन ये है कि हमारी DR, मतलब मैंने डेबिट को DR लिखा और क्रेडिट को CR लिखा, तो डेबिट में R नहीं आती, लेकिन हमने यहां पर R लिखा है, डेबिट में R लिखा है, तो R क्यों आ रही है, इसका मीनिंग क्या है? मतलब डेबिट को हम शॉर्ट में DR और क्रेडिट को हम शॉर्ट में CR क्यों लिखते हैं? आपको इस चीज का आंसर देना है मेरे को। और अगर आपको नहीं मिल रहा इसका आंसर तो मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में बता रखा है, तो आप मेरे प्रीवियस लेक्चर सुनो, कौन सा लेक्चर है ये आपको पता होना चाहिए। वैसे मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ, कुछ स्टार्टिंग वाले लेक्चर हैं जहां पर मैंने जर्नल को स्टार्ट करवाया था, तो मैंने वहां पर बताया हुआ है कि DR debit को क्यों बोलते हैं और CR credit को क्यों बोलते हैं। आप उन लेक्चर्स को सुनो, आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आपको इसका आंसर मिल जाएगा। Thank you students, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और हाँ स्टूडेंट, एक और चीज़, मैं वेडनेसडे को आपके लिए लाइव आने वाला था यूट्यूब पर, वो मैं अभी नहीं आ रहा हूँ क्योंकि उसमें कुछ टेक्निकल रीजंस हैं, लॉकडाउन की वजह से कुछ इक्विपमेंट मेरे को मिल नहीं पा रहे हैं जिसे मैंने लाइव में यूज़ करना था, तो इसी वजह से वो पोस्टपोन हो रहा है। जो भी नेक्स्ट डेट रहेगी मैं आपको उस चीज़ के बारे में इन्फॉर्म कर दूंगा। फिलहाल मैं वेडनेसडे को लाइव नहीं आ रहा हूँ। Okay students, thank you.